हलाला, तीन तलाक, बहुविवाह, ये कुरान पाक में है ही नहीं। और इनको इनका जो है ये जो कट्टरपंथी हैं वो उन लोगों ने इसका जो है मिसयूज़ करा है, दुरुपयोग हमेशा किया है।
ट्रिपल तलाक का नाम लेते ही जो मौलवी होते हैं, तथाकथित होते हैं, जो ऐसे लोग जिन्होंने इसका अभी तक लुत्फ लेते आए हैं, वो भड़क जाते हैं एकदम से।
ऐसे ये कि मुसलमान कहने के लायक ही नहीं है। मुझे बहुत शर्म आती है अपने जो कट्टरपंथी जो ये हमारे जो हमारे उलमा इकराम हैं, हमें उन्होंने एजुकेट ही नहीं किया, बताया ही नहीं उन्होंने, किसी को नहीं बताते कुरान के सही मायने।
नमस्कार, मैं त्रिनाथ और आप देख रहे हैं रेडियो। आज हमारे साथ हैं मेरठ की एक ऐसी शख्सियत, महिलाओं को लीड करने में जिनका नाम रहता है। पिछले लगभग बीस वर्षों से कहें तो अतिशयोक्ति नहीं होगी, महिलाओं की सेवा हुआ या फिर सामाजिक उन सरोकारों की बात हुई जिनसे आम जनता प्रभावित होती है, तो उन सब चीज़ों को लगातार उठाती रही हैं। ख़ास तौर पर मुस्लिम नेतृत्व के को की लेकर बात करें तो मुस्लिम नेतृत्वकर्ता में जिन महिलाओं को आगे आना चाहिए उनमें पहली पंक्ति की पहली कतार का नाम है शाहीन परवेज़, हमारे साथ हैं। और सबसे पहला तो सवाल यही है कि एक मुस्लिम महिला होने के नाते आप राजनीति में आई तो आपको किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ा?
देखिए, सवाल ये पैदा होता है कि मुस्लिम मुस्लिम महिलाएं ही नहीं बल्कि सारी महिलाओं को जो है हर क्षेत्र में जो है चुनौतियां स्वीकार करनी पड़ती हैं। तो ऐसे मुझे भी बहुत सारी चुनौतियों का सामना करना पड़ा और उन चुनौतियों को सफलतापूर्वक सामना करते हुए, उनका निपटारा करते हुए मैं आगे बढ़ी और ऊपर वाले का आशीर्वाद रहा। ज़िंदगी में कभी कोई किसी को गुरु नहीं बनाया था, अब पहली बार जीवन में मेरे मैंने गुरु माना है जिनको अपने मन से, उनका नाम है माननीय इंद्रेश कुमार जी, जो मुस्लिम राष्ट्रीय मंच के हमारे मार्गदर्शक हैं। उनको मैं अपना गुरु मानती हूँ और अब उनके बताए हुए रास्ते पे चल रही हूँ, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और अब इतनी चुनौतियों का सामना भी नहीं करना पड़ रहा है जब से मैंने उनको अपना गुरु बनाया।
अक्सर ये मत भिन्नता रहती है कि आर एस एस और जो मुस्लिम राष्ट्रीय मंच है उनसे जुड़े हुए लोगों से जो अमूमन लोग अपने आप को बहुत ज़्यादा प्रखर मुस्लिमवादी मानते हैं, वो इनसे दूरी बना के रखते हैं। तो आप क्या मानते हैं कि इनसे जुड़ने के लिए कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, कौन सी ऐसी सकारात्मक चीज़ें हैं इनकी जिनसे आप आम जो मुस्लिम है उसे जुड़ना चाहिए, क्या ऐसी बातें हैं?
मैं क्या बताऊँ, सूरज को रोशनी दिखाने के कौन दिखा सकता है सूरज को रोशनी। माननीय इंद्रेश कुमार जी ने सत्रह अठारह साल पहले यह मुस्लिम राष्ट्रीय मंच बना था उनके मार्गदर्शन में, और जब से लेके आज तक मुस्लिम राष्ट्रीय मंच, जो मुसलमान अपने देश से प्यार करते हैं, अपने वतन से प्यार करते हैं, उनको साथ लेकर उनके लिए काम कर रहा है। और मैं मेरा मानना है कि आ, मुसलमान जो सही तरीके से मज़हब इस्लाम का अनुयायी है वो अपने देश से प्यार करता है, क्योंकि कुरान पाक में कई ऐसी सूरह हैं जिनमें हमारे अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया और हमारे नबी के ज़रिए हम तक ये मैसेज पहुंचाया है कि जिस वतन में तुम रहते हो उस वतन के लिए अपनी खून की नदियां बहा दो, अपने वतन से मोहब्बत करो। तो मैं तो उन उन मुसलमानों को मुसलमान ही नहीं मानती जो अपने वतन से गद्दारी करते हैं और अपने वतन से प्यार नहीं करते हैं। तो मुस्लिम राष्ट्रीय मंच में मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी कि जब से मैं मुस्लिम राष्ट्रीय मंच से जुड़ी हूँ, मैंने भी कुरान पाक पढ़ रखा था, लेकिन अरबी में पढ़ रखा था, उसके मायने ही नहीं पता थे हम लोगों को। और हमने जब उसको मायनों से पढ़ा, मुस्लिम राष्ट्रीय मंच से जुड़ने के बाद माननीय इंद्रेश कुमार जी ने ये कहा जब कि आप जो है कुरान पाक को मायनों से पढ़ो, उसमें देखो उसमें क्या लिखा है, अपने अल्लाह के बताए हुए रास्ते पे चलो, नबी के रास्ते पे चलो, रसूल के रास्ते पे चलो। वो कभी ये नहीं कहते तुम्हारे रसूल। आप कभी भी उनके जो प्रवचन हैं या जो उनके जज्बात हैं दिल के, वो आप सुनेंगे तो आप ये महसूस करेंगे कि वो हमेशा ये कहते हैं हमारे रसूल। तो मैं तो उनसे ज़्यादा, मैं क्या, मेरा पूरा परिवार, मेरे जितने भी रिश्तेदार, मिलने वाले और जितने जुड़े हुए लोग हैं और जितने राष्ट्रवादी मुसलमान हैं, वो सब माननीय इंद्रेश कुमार जी के सरपरस्ती में काम कर रहे हैं और हम लोग बहुत अच्छा फील करते हैं।
शुरुआती जीवन आपका कैसा रहा था? आपने उन्नीस सौ छियानवे अट्ठानवे के आसपास शायद इलेक्शन भी लड़ा था लोकसभा का। उस वक्त की परिस्थितियाँ, आज के समय की जो परिस्थितियाँ हैं, दोनों को अगर टैली करें तो आपके नज़रिए से ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो ज़्यादा प्रभावी हो गई या फिर कम हो गई राज महिला राजनीति के दुश्वारियों को लेकर बात करें तो?
देखिए, वैसे तो मैं कॉलेज टाइम से ही जो है बहुत सोशल रही हूँ, छात्र राजनीति में भी हिस्सा लेती रही हूँ और जो हमारे कॉलेज की तरफ से प्रौढ़ शिक्षा केंद्र वगैरह की जो योजनाएं आती थी और ये सब चीज़ें, उनमें मैं बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया करती थी। और मैंने कभी भी, मुझे ऐसा महसूस नहीं हुआ कि आ, कोई मतलब जो है कोई धर्म आड़े आ रहा है या कोई चीज़ आड़े आ रही है। और सब लोग मिलजुल के कॉलेज में भी जो है हिंदू मुस्लिम लड़कियां सब मिल के हिस्सा लेती थी और बड़ा अच्छा, बहुत अच्छा वातावरण था। ऐसा नहीं है हमारे देश का वातावरण बहुत अच्छा है, लेकिन कुछ लोगों ने उसको बिगाड़ के चलते हैं। तो मुझे शुरू में बहुत ज़्यादा चुनौतियों का सामना करना पड़ा था, क्योंकि मैं जिस समाज से निकल के आई थी वो समाज कभी भी महिलाओं को एक नेता के रूप में स्वीकार नहीं करता है। लेकिन मैं अपने अल्लाह पाक की बहुत शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि जब आप लोगों की समस्याओं को सुलझाओ, मुस्लिम समाज में ज़्यादातर जो है गरीबी है और जो ज़्यादातर तबका है मज़दूरों का है, गरीब बस्तियों में रहते हैं, कॉलोनियाँ हैं वो वैध भी नहीं हुई हैं। बहुत बहुत काम किया है मेरठ में मैंने, और मुस्लिम समाज में जा जा के उन लोगों को सफाई के बारे में और हर चीज़ के बारे में बताया है। और ऐसा नहीं है कि मुस्लिम समाज अपने स्थिति को आगे नहीं बढ़ाना चाहता, लेकिन कुछ जो हमारे राजनीतिक दल हुए उन्होंने मुसलमानों के सिर्फ तुष्टिकरण की नीति अपनाई, उनके साथ उन्हें वोट बैंक की राजनीति से ज़्यादा कुछ नहीं समझा। किसी ने हथियार थमा दिए मुसलमान बच्चों के हाथ में, किसी ने स्कूल जाने से ही रोक दिया। अगर लोन भी दिया गया तो नाई की शॉप खोल लो, फलों की दुकान खोल लो। लेकिन आज की स्थिति बहुत सुधार है, मैं देख रही हूँ। जब से मैं समाज में सक्रिय रही हूँ तो मैं देख रही हूँ कि आज भारतीय जनता पार्टी, मोदी जी बहुत ज़्यादा मुसलमानों के लिए काम किया है इस सत्तर सालों के इतिहास में।
अगर अगर बात करें देश के बड़े मुस्लिम लीडर्स की, आप किन्हें मानती हैं? देश के जो बड़े मुस्लिम लीडर आप किन्हें मानती हैं?
देखिए, मैं किसी को लीडर नहीं मानती, मुस्लिम लीडर मैं किसी को नहीं मानती। देश का कोई ऐसा रहबर नहीं है जो अपने को मुसलमानों का लीडर कहने कहलाने के लायक हो, क्योंकि भड़काने वाले ज़्यादा हैं। लीडर वो होता है जिसके पीछे पूरा समाज आंख बंद करके उसकी बात को सुनता है। लेकिन आज जो जो बहुत ही छोटे मोटे जो लीडर बन गए हैं, जो तरह तरह की खरपतवारें जो है उग चुकी हैं समाज के अंदर, मुस्लिम समाज के अंदर, उनसे बड़ा वो अपने से बड़ा किसी को <laughs> लीडर नहीं मानते। ये मैं आपको बताना चाहती हूँ। मैं देखती हूँ ना दिन रात जो क्या करते हैं, बस वो सभी को पता है।
आपका कोई प्लान है मुस्लिमों के विकास को लेकर के, मुस्लिमों को आगे बढ़ाने को लेकर के, कोई आपका ऐसा प्लान हो जिस पर चल के कोई बड़ी कामयाबी हासिल की जा सकती है?
बिल्कुल, मुस्लिमों के लिए सबसे ज़्यादा, अब तो खैर मैं मुस्लिम राष्ट्रीय मंच से जुड़ी हुई हूँ, और मुस्लिम राष्ट्रीय मंच जो है वो जो है मुस्लिम महिलाओं के लिए देखिए कितना आंदोलन किए हम लोगों ने तीन तलाक को लेके। अब हलाला, तीन तलाक, बहुविवाह, ये कुरान पाक में है ही नहीं। और इनको इनका जो है ये जो कट्टरपंथी हैं वो उन लोगों ने इसका जो है मिसयूज़ करा है, दुरुपयोग हमेशा किया है। महिलाओं के साथ हमेशा ज़्यादती होती रही है, उसके लिए हमने काम किया है। मुसल मुसलमान महिलाओं के लिए उनके हक की आवाज़ उठाई है और तीन तलाक का कानून भी बन गया है।
और ये ये ट्रिपल तलाक का नाम लेते ही जो मौलवी होते हैं, तथाकथित होते हैं, जो ऐसे लोग जिन्होंने इसका अभी तक एक तरीके से अगर हम कहें दूसरी भाषा में लुत्फ़ लेते आए हैं, वो भड़क जाते हैं एकदम से। ऐसे लोगों के लिए कोई संदेश देना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहली बात तो मेरा संदेश ये है कि हमारा जो मज़हब है वो कभी भड़कने की इजाज़त नहीं देता इस तरीके से। जो भड़कते हैं वो असल में मुसलमान है ही नहीं। जो अपने को इस्लाम का लंबरदार कहते हैं, ठेकेदार बनते हैं, जो कट्टरपंथी हैं, वो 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 मुसलमान कहलाने के लायक ही नहीं है। क्योंकि कुरान पाक के अंदर हमारे रसूल ने, हमारे अल्लाह ने बेटियों को, माँओं को, औरतों को, महिलाओं को बहुत ऊंचा सम्मान दिया है, जो ये लोग नहीं करते हैं। तो इस तरीके से ये मुसलमान कहने के लायक ही नहीं है।
अच्छा, इसके अलावा आप उन महिलाओं को क्या संदेश देना चाहेंगी जो सामाजिक शर्म और लिहाज के तले दब कर अपने उस लालसा को ख़त्म कर देती हैं, किसी लीडरशिप की लालसा को ख़त्म कर देती हैं, उनके लिए क्या कहना चाहेंगी?
देखिए, परेशानियां तो आती हैं, रास्ते में बाधाएं भी आती हैं, लेकिन अपने उन बाधाओं को जो पार कर लेगा, जो थकेगा नहीं, बैठेगा नहीं, हारेगा नहीं, वो कामयाब हो जाता है। और वैसे तो अपनी इच्छाओं को मारते रहो, उससे क्या होता है, कोई फ़ायदा नहीं है इच्छाओं को मारना। अगर आपकी इच्छा है कि आप आके आके समाज में काम करें, आगे बढ़ें, तो बढ़ना चाहिए।
शिक्षा को लेकर के ख़ास बात करते हैं कि शिक्षा को लेकर के बहुत आ, मुस्लिम कौम में ऐसे लोग हैं जो इसके प्रति ज़्यादा रुझान नहीं दिखाते हैं। आ, दीनी तालीमी के अलावा जो सामाजिक ज्ञान है या जो किताबी ज्ञान है, आजकल जो शिक्षा की प्रणाली बनी हुई उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाते हैं, उनके घर घर के जो लोग हैं वो भी नहीं दिखाते हैं। ऐसे लोगों को प्रेरणा स्वरूप कुछ कहना चाहेंगे?
आज तो मैं ऐसा नहीं मानती। पहले तो मानती थी कि हाँ शिक्षा से लगाव नहीं था लोगों को, लेकिन ऐसा नहीं है। आज जो है मुस्लिम समाज के अंदर शिक्षा को लेके बहुत जागरूकता है और आज मुस्लिम बच्चे जो हैं वो हर एक घर से निकल कर स्कूल जाते हैं। जो भले ही मोहल्लों के अंदर, क्षेत्रों के अंदर जो हाई स्कूल, इंटर तक के भी स्कूल खुले हुए हैं, मेरा मानना है कि अगर वहाँ सही सही शिक्षा मिलती है तो हर बच्चा वहाँ जाता है, पढ़ता है। आज मुस्लिम समाज के अंदर शिक्षा को लेकर बहुत जागरूकता पैदा हो गई है और मुस्लिम महिलाओं में भी ख़ास तौर से। अगर किसी का पिता भी नहीं पढ़ाना चाहता ना, मेरे पास बहुत सारी महिलाएं आती हैं, तो वो महिलाएं चाहती हैं अपने बच्चों को पढ़ाना, ख़ास तौर से लड़कियों को चाहती हैं कि हम तो अनपढ़ रह गए, लेकिन हम ये चाहते हैं कि हमारी बेटी ज़रूर स्कूल जाए, हमारी बेटी पढ़ लिख के किसी काबिल बने, अपना घर संभाले।
जनसंख्या एक बहुत बड़ा मुद्दा बनता जा रहा है। जब भी जनसंख्या कानून की बात आती है तो लोग ये कहते हैं कि भाई जो आ, मुस्लिम कौम के लोग जो खासकर होते हैं वो इसके अपोज में होते हैं कि जनसंख्या कानून जो है वो शायद आपके मजहबी कानून के अकॉर्डिंग वो फिट नहीं बैठता है। तो इस पर कुछ कहना चाहेंगे, क्या जनसंख्या कानून ज़रूरी है या नहीं?
मज़हब इस्लाम में भी ऐसा नहीं है कि ये कहा गया है कि तुम जो है अनगिनत बच्चे पैदा करो, ऐसा कहीं नहीं लिखा है। कुरान पाक हमें हिदायत देता है कि जितने बच्चों को तुम अच्छी तरीके से परवरिश कर सकते हो, उनको पढ़ा सकते हो, खिला सकते हो, उतने बच्चे पैदा करो।
कोई लाइन लगाने के लिए कुरान नहीं कहता हमारा। ये तो ये तो उन लोगों की जहालत की सोच है जो ऐसा कहते हैं, जो इस तरह की शिक्षा देते हैं। और जनसंख्या तो वाकई में बहुत बढ़ गई है हमारे देश की, उस पर कानून बनना चाहिए, क्योंकि दो बच्चों को भी आजकल पढ़ाना जो है ना, उनको पालना, उनकी परवरिश, अच्छी परवरिश करना, वो बहुत ही ज़रूरी है।
अच्छा, ट्रिपल तलाक का विधेयक पास होने जा रहा है संसद में, उस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, क्या विचार है?
तलाक़ बिद्दत जिसे हम बोलते हैं, एक बार में तीन तलाक देना, उसमें कानून बनेगा, ये हमें पूरा भरोसा है। पहले भी बनाया है मोदी जी ने छः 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 महीने के लिए, और अब फिर कानून बनेगा। और हम चाहते हैं हलाला के ख़िलाफ़ भी बने और बहुविवाह के ख़िलाफ़ भी बने। जो सामाजिक कुरीतियाँ हैं वो इस्लाम की कुरीतियाँ नहीं हैं, वो मुसलमानों के बीच की कुरीतियाँ हैं।
ये अलग से बना दी गई।
हाँ, वो कुरीतियाँ मुसलमानों के बीच की हैं, मज़हब इस्लाम की कुरीति नहीं है वो। इस मज़हब इस्लाम के अंदर ये नहीं कहा है कभी भी कि जो है आप चार शादी करो, पांच शादी करो, या अपनी बीवी को जो है धक्के दे के तीन तलाक दे के घर से निकाल दो। इसे तो हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हराम बताया था। उन्होंने बोला था अगर एक बार में जो है दस तलाक भी दे दो जब भी एक बार मानी जाएगी। तीन हैज़ तीन तलाक का मसला है कि आप तीन महीने तक तीन बार तलाक कहोगे, उसी घर में साथ रहोगे, उसी घर में सोओगे खाओगे एक साथ। तो इस तरीके का जो है सख्त कानून था, लेकिन लोगों ने किस तरीके से उसका मखौल बनाया है। मुझे बहुत शर्म आती है अपने जो कट्टरपंथी जो ये हमारे जो हमारे उलमा इकराम हैं, हमें उन्होंने एजुकेट ही नहीं किया, बताया ही नहीं उन्होंने, किसी को नहीं बताते कुरान के सही मायने। तो इसलिए जो है मैं कहना चाहती हूँ, अपील करना चाहती हूँ, गुजारिश करना चाहती हूँ कि अब भी वक्त आ गया है। दो हज़ार चार में All India Muslim Personal Law Board को और देवबंद को मैंने लिखे थे लेटर, उन लोगों ने जवाब देना भी जो है गवारा नहीं समझा था। उनकी कॉपी मेरे पास रखी हुई है, उसमें मैंने यही लिखा था कि ये जो आ, समाज के अंदर बुराइयां फैली हुई हैं, शराब है, जुआ है, सट्टा है, मुस्लिम महिलाओं को तीन तलाक दे के धक्के दे के निकाले जा रहे हैं, अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो मुस्लिम समाज की इन बुराइयों को, इन कुरीतियों को दूर करिए आप। लेकिन किसी के कानों पर जू ही नहीं रहेंगी, किसी ने भी कोई जवाब नहीं दिया, लेटर तक का जवाब देना जो है गवारा नहीं समझा। और ये अब से इतने साल पहले पेशनगोई कर दी थी मैंने कि यही मुस्लिम महिलाएं आपके ख़िलाफ़ सड़कों पर उतरेंगी, और वो आज हो रहा है।
मुझे भी याद है एक बार मैंने जब ट्रिपल तलाक का ये मुद्दा चल रहा था लगभग एक साल पहले, तो मैंने फेसबुक पे एक स्टेटस ऐसे ही डाल दिया था कि भाई एक बार में ही तीन तलाक को, को जो है किसने ईजाद किया था, मैं उसकी खोज में हूँ। तो तमाम लोगों ने अब शब्दों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था और वो ऐसे लोग थे जो हमारे बहुत ही करीबी लोग थे और जिन्हें मैं और मुस्लिम मित्र थे मेरे, बहुत दिनों से मैं उनको जानता था, लेकिन उस वक्त उनके अंदर इतनी कट्टरता जाहिर हो गई कि वो ये भूल गए कि मैं मेरी उनसे जो है मित्रता है, पिछले कई वर्षों पुरानी मित्रता है। तो इस तरह की जो मानसिक विकृति के लोग हैं उनके लिए भी कुछ कहना चाहेंगे आप?
बिल्कुल, हमारे गुरुजी, हमारे माननीय इंद्रेश कुमार जी कहते हैं कि कट्टरता जो है वो सही नहीं होती किसी के लिए भी। कुरान पाक में वो कहते हैं, और वाकई में हमारी तो समझ में अब आया कि कुरान पाक में कहीं भी कट्टर शब्द नहीं लिखा हुआ। कट्टर तो है ही नहीं कोई शब्द, कट्टर तो होना ही नहीं चाहिए इंसान को। नेक इंसान बनना चाहिए, अच्छा इंसान बनना चाहिए।
चलिए, मिला जुला के ये है कि सारी जो धर्म कोई सा भी हो, लेकिन वो किसी को इजाज़त नहीं देता बेकाबू होने का, किसी को इजाज़त नहीं देता किसी के ऊपर जुल्म करने का। तो बहुत बहुत शुक्रिया शाहीन परवेज जी रेडियो से बात करने के लिए। आगामी किसी न किसी समय और आपसे मुलाकात करेंगे और उन मुद्दों को भी छुएंगे जो आज रह गया है, आज जिन पे बातचीत करने से हम लोग रह गए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।